नमस्कार, इंडियन फूड मेड इजी में आपका स्वागत है आज हम जानेंगे सुन्दता और सेहत के लिए आमले के आशदेगुन आमला सेहत के लिए बहुत ही गुनकारी होता है इसमें एंटि आक्सिडंट, विटामिन सी, ए, बी कॉंप्लेक्स, मेगनीशियम, फाइबर और आरन जैसे ज़रूरी तत्व भर पूर मात्रा में पाये जाते हैं इसका सेवन आचार, मुरब्बा, जूस के रूप में किया जाता है आमला सेहत, ब्यूटी और बालों के लिए बहुत फायदेमंद होता है आमले का जूस, रुजाना सुबा खाली पेट पीने से सेहत से जोड़ी हर परिशानी दूर हो जाती है आमला तवच्चा को जवान रखता है आमला चहरे पर जूरियां, फाइन लाइन जैसी परिशानियों को कम करने में मददकार है आमले का रस पीने से तवच्चा जवा बनी रहती है आमला मुहासी हटाने में मददकार है आमला नैच्रल ब्लड प्यूरिफायर है इसके पेस्ट को चहरे पर लगाने से मुहासे और दाग धपन से चुटकारा मिलता है आमला डेट सेल्स की सफाई करता है धूल और मिट्टी के कन चहरे पर पढ़ने के कारण तवचा रूखी और बेजान सी हो जाती है इसके लिए आमले के रस में थोड़ा सा पानी मिलाकर चहरे पर तीस मिनट के लिए लगाए इसके बाद गुनगुने पानी से धोले आमला बालों की जड़े मजबूत करता है आजकल उम्र से पहले बालों का सफेद होना आम बात है इसके लिए आमला बहुत गुनकारी है इससे बालों को नैचरल पोशिन मिलता है और उनकी जड़े मजबूत होती है आमले और नीम्बू का रस बराबर मातरा में मिला ले इससे बालों की जड़ों पर बीस से तीस मिनट के लिए लगाए और बाद में बाल धोले सफेद बालों को काला करने में आमला बहुत मददकार है इसके लिए थोड़े से सुखे आमले को नारियल के تेल में तीन से चार दिन भिगो कर रखते इस तेल से बालों की जड़ों पर मसाज करें इससे बाल सफेद होने रुक जाएंगे आमला बालों में रूसी से छुटकारा दिलाता है रूसी से परिशान है तो आमले में तुलसी के पत्ते और पानी डाल कर पेस्ट तैयार कर ले इस पैक को बालों की जड़ों पर 15-20 मिनट के लिए लगाए और बाल धो ले इसे हफ़ते में दो बार इस्तेमाल करें आमला वजन कम करने में मदद करता है आमला खाने से शरीर में अतिरिक्त चर्वी कम होनी शिरू हो जाती है इससे वजन घटता है और सेहत से जुड़ी बाकी परिशानिया भी दूर हो जाती है आमला आँखों का ख्याल रखता है आमले के रसका रुजाना सेवन करने से आँखों के इंफेक्शन, जलन, पानी आना जैसी परिशानिया दूर हो जाती है इससे आँखों की रोशनी भी बढ़ती है आमला खांसी और बलगम में फायदे मंद है खांसी आने पर दिन में दो बार आमले का मुरब्बा गाएं के दूद के साथ खाएं अगर जादा तेज खांसी आ रही हो तो आमले को शहत में मिला कर खाने से खांसी ठीक हो जाती है आमला यूरिन इंफेक्शन में फायदे मंद है यूरिन इन्फेक्शन हो तो हरे आमले का रज शहर में मिला कर सेवन करें इससे इन्फेक्शन ठीक हो जाएगी उमीद है आपको मेरी ये वीडियो से बहुत उपयोगी जानकारी मिली होगी कृपा इस जानकारी का भरपूर फायदा उठाए और मेरी वीडियो के जरीए अपने दोस्तों और प्रिये जनों तक पहुंचाए मेरी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे चैनल की बाकी वीडियोज भी जरूर देखें धन्यवाद